ऐसा क्यों किया जा रहा है? ऐसा कहा जा रहा है, इसलिए किया जा रहा है क्योंकि इंडिया नाम का कई सारी पार्टियों का एक एलाइंस बनाएं जिसका नाम इंडिया है. तो अगर किसी पार्टियों का एलाइंस इंडिया बन जाता है तो वो देश का नाम बदल देंगे देश तो 140 क्रोड लोगों का है किसी एक पार्टी का देश थोड़ी है कल मान लीजिए इस इंडिया एलाइंस ने अपना नाम बदल के भारत रख लिया तो फिर भारत भी बदल देंगे फिर क्या भारत का नाम बीजे पी रखेंगे या भारत का नाम फिर क्या रखेंगे मालो इंडिया एलाइंस ने कल एक मीटिंग करके अपना नाम इंडिया से बदल के भारत रख लिया तो क्या यह फिर भारत का नाम भारत बदल देंगे यह क् इसलिए केवल बदल के रखा जा रहा है क्योंकि इंडिया एलाइंस बन गया और बीजेपी को ये लग रहा है कि थोड़े बहुत चार वोट इनके कम हो जाएंगे इंडिया एलाइंस बनने से तो वोट कम हो जाएंगे इसलिए भारत का नाम बदल दो ये तो देश के साथ बहुत जादा बॉकलाएं हैं बहुत जादा बॉकलाएं है जिस दिन इंडिया एलाइस से यह दें डेक्षण तो शे में मतलब मैं अगर आपको कौम वन नेशन वन इलेक्शन करेंगे कोई फाइदा होगा आपके परिवार को कोई फाइदा होगा बच्चों को कोई फाइदा होगा कोई महंगाई कम हो जाएगी बेरोजगारी कम हो जाएगी वन नेशन वन इलेक्शन का बस एक ही फाइदा है अभी कि ये इन कुछ हर 6-6 महीने में जनता के बीच में जाके जनता से कुछ जनता के कुछ काम करने पड़ते हैं फिर ये पांच साल में एक बार शकल दिखाएंगे पांच साल पूरी दुनिया घुमेंगे फिर पांच साल में एक बार शकल दिखाने आएंगे मैं चैलेंज करता नेशन वन इलेक्शन हो गया तो अगले चिनाव के पहले 5000 रुपे का सलनिदर मिलेगा और अगली प्यरे पान जार सलैंडर करके और कहें के दोशोर कम कर दीया सकद करें तुझ वे